मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 28 May 2021 का दिन Meen Rashi वालों के लिए कैसा बीतेगा। आने वाले समय में Meen Rashi वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके प्रेम जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके प्रेम जीवन में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या था तो आने वाले समय में उस परेशानी को खत्म करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेम जीवन के मामलों में कोई भी लापरवाही करते हैं तो आने वाले समय में आपका प्रेम जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक आने वाले समय में किसी भी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो आने वाले समय में नए काम को शुरू करने के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ नहीं देगा। मित्रों, आने वाले समय में आपको अपने कारोबार, अपने व्यापार, अपने कामकाज के क्षेत्र में हर हमेशा सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने कार्य क्षेत्र में कोई भी जल्दीबाजी करते हैं तो आपको परेशानी का सामना अवश्य करना होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, तो आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के क्षेत्र में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई में आपके घर के लोगों का सपोर्ट, आपके शिक्षकों का सपोर्ट एवं आपके सीनियर का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। एवं इन लोगों के साथ, इन लोगों के सपोर्ट के कारण आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है नारंगी एवं सुनहरा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है तीन यानी कि थ्री।
मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए एक टोटका है, उस टोटके को आपको आजमाना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में आपको मीठा चावल बनाकर गरीबों के बीच में आपको बांटना चाहिए। आने वाले समय में यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके जीवन में कोई भी परेशानी नहीं होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।